subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज का वीडियो आपकी बहुत ही ज़्यादा डिमांड में बना रहा हूं, जो कि मैंने methoxsalen टेबलेट का वीडियो बनाया था, उसमें आप सभी के कमेंट्स मिले थे, सर methoxsalen लोशन तथा methoxsalen क्रीम का वीडियो बनाइए। तो इस वीडियो में हम एक ही वीडियो में methoxsalen क्रीम तथा जो लोशन है इन दोनों के बारे में पूरी जानकारी जानेंगे, जो कि सफ़ेद दाग विटिलिगो को मिटाने के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे यह जो टॉपिकल प्रिपरेशन है इन दोनों को किस तरह से लगाया जाता है जिससे कि बेहतर रिजल्ट आपको मिले, कितने दिनों में ये अपना असर बताना शुरू करता है, जब इसको लगाते हैं तो क्या क्या सावधानी रखनी होती है, जब भी आप इसको मेडिकल स्टोर पर खरीदते हैं किस नाम से मिल जाता है, क्या इसकी एमआरपी रहती है, यदि किसी व्यक्ति को इसके साइड इफेक्ट होते हैं तो क्या हो सकते हैं। और वीडियो के लास्ट में हम जानेंगे जब आप ये दवा यूज़ कर रहे हैं या methoxsalen टेबलेट यूज़ कर रहे हैं तो किन किन खाने की वस्तुओं को आपको नहीं खाना होता। ये और इनके साथ कई अन्य महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में बताऊंगा, इसलिए वीडियो को अंत तक देखें जिससे पूरी जानकारी आपको methoxsalen topical preparation के बारे में मिल सके। मैं हूं आपका दोस्त मोहित और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज से कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। methoxsalen एक melanising एजेंट है जो हमारी स्किन पर repigmentation को प्रमोट करता है। जिस जगह पे स्किन का कलर लाइट हो गया हो उसको डार्क करने में सहायता करता है। इसी कारण से इस क्रीम और जो इस लोशन का प्रयोग है विटिलिगो नाम की बीमारी में किया जाता है। यह एक प्रकार की बीमारी है जिसमें व्यक्ति के शरीर पर सफ़ेद दाग हो जाते हैं। ये पूरी बॉडी में कहीं पे भी हो सकते हैं, परंतु जो इसकी शुरुआत होती है उस जगह से होती है जो स्किन सनलाइट के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आती है। इसके अलावा जो दूसरी बीमारी है वो सोराइसिस नाम की बीमारी है। इसमें भी हमारे शरीर पर दाग होते हैं, लेकिन वो जो चकत्ते होते हैं गहरे रंग के, बैंगनी रंग के तथा ब्राउन कलर के हो सकते हैं। तो उन चकत्तों को भी ठीक करने के लिए यह जो क्रीम है, जो लोशन है, डॉक्टर द्वारा प्रयोग लिया जाता है। और यदि आप इस क्रीम और लोशन को मार्केट में खरीदने जाते हैं तो ये अपने जेनरिक नाम methoxsalen से आपको नहीं मिलेगी, ये कुछ पर्टिकुलर पॉपुलर जो brand name है उससे मिल जाती है, जैसे कि melanocyl cream, melanocyl lotion, Octamop lotion, Octamop cream, Melawin cream तथा Melawin lotion. ये कुछ मैंने पॉपुलर ब्रांड बताए और हो सकता है इसके अलावा कोई दूसरी ब्रांड आपके एरिया में मिले, लेकिन जो brand name रहती है एरिया और डॉक्टर के अकॉर्डिंग अलग अलग रहती है। अब अगर बात करें इसके Price की, कितने रुपए में मिल जाता है, क्या इसकी एमआरपी रहती है, जो इसकी क्रीम और ऑइंटमेंट पैकेजिंग है वो 25 ग्राम की पैकेजिंग आती है और पंचानवे रुपये, नाइन्टी फाइव रुपये में ये क्रीम आपको मिल जाती है। और अगर लोशन जो सॉल्यूशन है उसकी बात करें तो ये 25 एम एल का पैकेजिंग में आता है और एक सौ चौदह रुपये की एमआरपी में आपको आसानी से मिल जाता है। और हो सकता है जो Price है ब्रांड टू ब्रांड कुछ वेरी हो। अब वीडियो के आगे के पार्ट में यदि बात करें इस टॉपिकल प्रिपरेशन को किस तरह से लगाना होता है जिससे कि बेस्ट रिजल्ट आपको मिल सके। क्रीम और लोशन को लगाने के तरीके में थोड़ा सा डिफरेंस है, इसलिए पहले हम जान लेते हैं क्रीम को किस तरह से लगाया जाता है। क्रीम को लगाने के लिए सबसे पहले आप जो आपका अफेक्टेड एरिया जिस जगह पे सफ़ेद दाग है उस एरिया को क्लीन और ड्राई कर लें। उसके बाद में जो सफ़ेद दाग के आसपास नॉर्मल स्किन है जिसका कलर नॉर्मल है उस जगह पे मॉइस्चराइजिंग एजेंट जैसे वेसलिन या बॉडी लोशन लगा ले, जिससे कि जब भी हम क्रीम सफ़ेद दाग पर लगाएं तो वो फैल के बाहर नहीं आ जाए। और यदि क्रीम नॉर्मल स्किन पे लग जाती है तो जो नॉर्मल स्किन का कलर है वो डार्कन हो जाता है, इसीलिए हमें मॉइस्चराइजिंग एजेंट लगाना होता है। जब हम मॉइस्चराइजिंग एजेंट लगा लेते हैं तो उसके बाद में जो रिक्वायर्ड क्वांटिटी है, जितनी आपको एरिया में आवश्यकता है उतनी क्रीम अपने अंगुली पे ले और धीरे धीरे उस एरिया पे लगा के मसाज भी कर ले। अगर आपको एक जगह से ज़्यादा जगह पे भी ये प्रॉब्लम है तो सब जगह पे थोड़ी थोड़ी क्रीम आप लगा लें। और यह जो जब क्रीम लगाते हैं तो उस समय आपको छाया में बैठ के क्रीम लगानी होती है। पूरी तरह से सब इफेक्टेड एरिया पर आपको क्रीम लग गई है तो उसके बाद में आप धूप में चले जाएं। और जैसा कि आपको डॉक्टर सलाह देते हैं, जब शुरुआती दिनों में आप इस क्रीम को लगाते हैं तो एक दिन छोड़ के एक दिन आपको 15 मिनट के लिए धूप में बैठना होता है। ये शुरुआती दिनों के लिए। और जब 10 से 15 दिन हो जाते हैं, थोड़ा बहुत आपकी स्किन पर असर पड़ने लग जाता है, तो उसके बाद 30 मिनट तक धूप में बैठने की सलाह भी डॉक्टर द्वारा दी जाती है। जो आपको डॉक्टर एडवाइस करे उसी के अनुसार इसको फॉलो करें। दोस्तों अगर लोशन की बात करें तो जैसे लगाने का तरीका है बिल्कुल इसका सेम ही रहता है, लेकिन जब लोशन आप लेते हैं तो जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं इसके साथ एक आपको ब्रश मिलता है जिसके ब्रश की सहायता इसको लगाना होता है, क्योंकि ये लिक्विड प्रिपरेशन है, जिस जगह पे स्किन पे लग जाती है उसे आप साफ नहीं कर सकते। यदि क्रीम गलती से आपको नॉर्मल स्किन पे लग जाए तो आप कॉटन की सहायता से साफ कर सकते हैं, लेकिन लोशन के साथ ऐसा नहीं है। तो इसी कारण से जब भी इसका यूज़ करें ब्रश से ही यूज़ करें, ब्रश को दवा में डुबोएं और अफेक्टेड एरिया पे आप लगा लें। बाकी का जो प्रोसेस है बिल्कुल क्रीम के ही जैसा है। इस क्रीम और लोशन का जो प्रयोग है 12 वर्ष से कम उम्र के बच्चे के लिए नहीं किया जाता है। साथ ही सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर की एडवाइस पे ही इसका प्रयोग करें। दोस्तों अब अगर बात करें यदि किसी व्यक्ति को इसके साइड इफेक्ट होते हैं तो क्या-क्या हो सकते हैं, तो जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति ने जिस एरिया पे इस क्रीम को लगाया है at the site of application, वहाँ पे रेडनेस हो सकती है, जलन व्यक्ति को हो सकती है, इरिटेशन रह सकता है, साथ ही खुजली होगी, ये कुछ समस्याएं हो सकती है। इसके अलावा भी सनलाइट से सेंसिटिविटी बढ़ सकती है। ये समस्या अगर लगती है तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें जिससे कि आपको प्रॉपर ट्रीटमेंट दिया जा सके। अब वीडियो के लास्ट में हम जान लेते हैं कि जब हम इस प्रिपरेशन का यूज़ करते हैं तो किन किन खाने की वस्तुओं का हमें प्रयोग नहीं करना होता है। उनमें सबसे पहले है नींबू, संतरा, ये दोनों जो खट्टी चीज़ें इसे नहीं खाना होता है। आंवला जो खट्टा है इसका थोड़ा मतभेद है यूजेज में, तो इसका जो प्रयोग है अपने आयुर्वेदिक चिकित्सक से पूछ कर ही प्रयोग करें। इसके अलावा जो अंजीर है, अजवाइन है, कैरेट जिसे हम गाजर कहते हैं, इन सभी का प्रयोग इसके दौरान नहीं करें, क्योंकि जब भी अगर ये चीज़ें आप खा लेते हैं तो आपका जिस एरिया में क्रीम का प्रयोग कर रहे हैं उस एरिया में जो सनलाइट से सेंसिटिविटी है वो बढ़ सकती है, आपको कुछ समस्या कर सकती है। इसी कारण से इन खानों का परहेज भी आप रखें।
तो दोस्तों इसी के साथ कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने methoxsalen जो क्रीम और लोशन है इसके बारे में बता दी है। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपको मिली होगी और वीडियो आपको पसंद आएगा। यदि वीडियो आपको पसंद आए जरूर इसको Like करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको share करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने यूट्यूब चैनल LEARN ABOUT MEDICINE को subscribe नहीं किया हो तो नीचे दिए गए रेड बटन को दबाकर जरूर से subscribe कर दें, जो पास में बेल आइकन है इसे जरूर दबाएं, जो आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके, मेरे सभी वीडियो आप मुफ्त में देख सकें। आप थे अपने दोस्त मोहित आदि के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel LEARN ABOUT MEDICINE। Thank you friends, take care and be careful medicine users.